आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन है, गैसीय आयतन V है, यदि इसे दुगना कर दिया जाए तो ध्वनि का नया वेग होगा। ऑप्शन है अंडर रूट दो वी, वी, वी बटा अंडर रूट दो या दो वी, जहाँ पे वी हमें ध्वनि का वेग मानना है, ध्वनि का वेग, वो भी प्रारंभ में वेग। तो देखिए कि यहाँ हमें दे रखा है प्रारंभ में आयतन, प्रारंभ में आयतन दे रखा है V और वेग ध्वनि तरंगों का दे रखा है स्मॉल v। अब हम क्या कर रहे हैं कि आयतन दुगना कर रहे हैं, आयतन दुगना करने पर, तो जब हम आयतन को दुगना करेंगे तो देखिए आदर्श गैस समीकरण से PV बराबर एन आर टी, यहाँ पर ताप तो नियत रहेगा, ताप और मोल की संख्या नियत रहेगी। हम आयतन को यदि दुगना करेंगे तो आयतन को दुगना करने पर, आयतन दुगना करने पर दाब घटेगा, आयतन दुगना करने पर दाब घटेगा और दाब आधा हो जाएगा, दाब आधा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दाब और आयतन एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होंगे। P बराबर एन आर टी बटा V, एन आर टी नियतांक है, तो यदि हम आयतन को दुगना करें तो दाब आधा होगा। अब घनत्व की बात करें तो घनत्व रो बराबर होता है पी एम आर टी, तो यहाँ ताप नियत है, दाब आधा हो गया, तो दाब आधा होने पर, दाब आधा होने पर घनत्व आधा होगा, क्योंकि यहाँ घनत्व और दाब दोनों समानुपाती हैं। तो यदि हम ध्वनि की चाल देखें माध्यम में, तो ध्वनि की चाल होती है गामा दाब बटा घनत्व, जहाँ गामा जो है वो विशिष्ट ऊष्माधारिताओं का अनुपात है, तो सीपी बटा सीवी, जो कि नियत रहेगा।
दी गई गैसों के लिए। अब यहाँ पे यदि हम देखें तो वेग निर्भर कर रहा है दाब और घनत्व पर, और यहाँ हमने दाब और घनत्व दोनों को आधा कर दिया है, तो उस स्थिति में नया वेग v के समान ही आएगा, क्योंकि यहाँ पर दाब आधा होने पर घनत्व भी आधा हो गया तो v का मान नियत रहेगा। तो यहाँ हमारा सही ऑप्शन होगा कि आयतन दुगना करने पर भी ध्वनि का वेग v ही रहेगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।